Hello friends, welcome to KIDZ LEAGUE. क्या आपके बच्चे आधी रात को रोते हुए उठ जाते हैं? क्या आपके बच्चे पैरों में दर्द ऐसा Complain करते हैं? अगर हाँ, तो इस वीडियो से आपको बहुत सारी जानकारी और बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। तो वीडियो पे अंत तक बने रहें ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रॉपरली मिल सके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक बटन हिट कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करके रेड बटन को हिट कर दीजिए फॉर रेगुलर अपडेट्स। तो चलिए फिलहाल के लिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। पैरों में दर्द या Leg Pain, इसे साइंस में इसे Growing Pain के नाम से जाना जाता है। ये ज्यादातर दो से लेके बारह साल के बच्चों में पाया गया है। ये आ, इस एज ग्रुप के बीच में भी three to five and eight to twelve इस एज ग्रुप के बच्चों में ये ज्यादा देखा गया है। इसमें पैरों में दर्द होता है, जिसमें फ्रंट थाइज बच्चों के नीज के पीछे वाला हिस्सा, काफ्स में, इन सारे जगहों पे ज्यादातर पेन देखा गया है। जनरली ये जब भी पेन होता है दोनों पैरों में ही इक्वली पेन होते हैं। इससे ग्रोइंग का या ग्रोथ, बेबी की ग्रोथ का कोई भी रिलेशन नहीं है, पर आ, क्योंकि इसका नाम Growing Pain है तो बहुत कोई कंफ्यूज हो जाता है, क्या इससे बेबी का ग्रोथ हो रहा है, बच्चे का ग्रोथ हो रहा है, इसी वजह से पेन आ रही है? बिल्कुल नहीं। साइंस ने इसे प्रूव किया है। साइंस मानता है कि जैसे जैसे बड़े बड़े बच्चे बड़े होते हैं तब उनका जो मसल्स है ओवर टायर्ड हो जाने के वजह से बहुत एक्सेसिव जब वो खेल कूद करते हैं, कोई भी एथलेटिक्स करते हैं या जंपिंग करते हैं, तो इन सभी कारणों से मसल्स को ओवर टायर्ड हो जाता है मसल्स, इसी वजह से टांगों में दर्द होने की संभावना रहती है, इसी वजह से दर्द होती है। अब जान लेते हैं ये पेन जो है ये कब होती है। ये पेन जो है इवनिंग से स्टार्ट होकर, मतलब आफ्टरनून के बाद से इवनिंग से लेकर night before bed time, night को ज्यादातर देखा गया है। सुबह होते ही ये पेन गायब हो जाती है।
क्योंकि ये पेन बहुत कॉमन है तो इसलिए हमें ऐसे सॉल्यूशंस ढूँढने हैं, ऐसे ट्रीटमेंट ढूँढने हैं ताकि हमारे बच्चों को इन पेन से हम रिलीफ दिला सकें। उसी ट्रीटमेंट में फर्स्ट जो है वो है नॉर्मल जो हम कर ही सकते हैं, दैट इज आप मसाज दिलाइए आपके बच्चों को before bed time. Lukewarm oil से मसाज दिला सकते हैं। जो कोई भी बॉडी मसाज ऑयल जो आप बेबी के लिए यूज करते हैं ड्यूरिंग बाथिंग, तो वो आप यूज कर सकते हैं नाइट में बिफोर बेड टाइम। उसे एक मसाज हल्की सी 10 मिनट का दिला दीजिए ताकि वो रिलैक्स हो जाए और वो आराम से रात को सो सके। सेकंड है, अगर रात को तब भी मसाज दिलाने के बाद भी रात को जग के उठ जाता है बच्चा, तो आप उसी जगह पे जिस जिस एरिया में उसे पेन हो रहे हैं, जैसे कि काफ्स मसल्स में ज़्यादातर पेन आते हैं या फिर थाइज में पेन हो रही है, तो उस जगह पर हीटिंग पैड दे सकते हैं या फिर कोल्ड कंप्रेस भी दे सकते हैं। कोई टावल को भिगा लिया ठंडे पानी से वहां पे दे सकते हैं, डिपेंडिंग अपन कि आप कौन से टाइम में दे रहे हैं, कौन से सीजन चल रहा है उस हिसाब से। विंटर में ठंड का मत दिया कीजिए, इससे नुकसान ही होगा। तो हीटिंग पैड यूज कर सकते हैं या फिर वैसे ही टावल को भी गर्म पानी में देकर और उसमें सेक दिला सकते हैं, उससे भी बच्चों को बहुत आराम मिलती है। और इन दोनों से ही अगर आराम नहीं मिलता है तो आप डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट कर सकते हैं। कोई भी पेन रिलीफ मेडिसिन अगर डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करता है तो आप वो ज़रूर बच्चे को दे सकते हैं। और फोर्थ टिप्स जो मैं बोल सकती हूँ जिससे बच्चों को अगर एक से दो बार वीकली ये पेन हो रहा है, आप देख रहे हैं फ्रिक्वेंटली बच्चे इसे फेस कर रहे हैं, तो आप ये कर सकते हैं कि स्ट्रेचिंग करवा सकते हैं। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस छोटी एक दस पंद्रह मिनट का वार्म अप के लिए जब बच्चे खेलने जाता है उससे पहले, ताकि क्या होगा, वैसे हमारे साथ भी सेम चीज़ें होती है, जब हम भी कभी घर के कामों में लगे रहते हैं and all of a sudden बाहर जाते हैं, कोई एक्टिविटी हमारे साथ ज़्यादा हो जाती है, हम कर लेते हैं, तो हमारे भी लेग्स में पेन होती है, क्योंकि जो हमारे मसल्स हैं वो स्ट्रेच हो जाते हैं ऑल ऑफ ए सडन, इससे प्रॉब्लम पेन होती है, प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए अगर आप स्ट्रेचिंग करवाते हैं, स्ट्रेचिंग के एक्सरसाइजेस बच्चों को करवाते हैं before they are going to play, जब खेलने बाहर जाते हैं, कोई भी जंपिंग, क्लाइंबिंग, कोई भी एक्टिविटीज करने से पहले स्ट्रेचिंग एक्टिविटीज करा दें तो ये पेन कम हो, होगा। अब ये तो बहुत क्लियर हो गया है कि आ, मसाज या आ, सेक से हम बच्चों को इस पेन से थोड़ा सा रिलीफ दिला सकते हैं, पर घबराने वाली बात कब है?
घबराने वाली बात या फिर कोई अनयूजुअल अगर हम कुछ देखते हैं बच्चों में जो डेली एक्टिविटीज़ कर रहे हैं या डेली नॉर्मल उनका जो भी उठना बैठना है उसमें कुछ अनयूजुअल बिहेवियर देख रहे हैं, तब घबराने की बात है, तब हम सो हम डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। पहला ये। सेकंड है, अगर बच्चों को पेन बहुत ज़्यादा हो गया, इतना पेन हो गया कि बच्चों को फीवर आ गया, तब घबराने वाली बात है। थर्ड ये है कि बच्चा लंगड़ा के चल रहा है, प्रॉपरली चल ही नहीं पा रहा, लिम्प करके चल रहा है, तब घबराने वाली बात है। फोर्थ है, अगर बच्चे को जहाँ लेग्स में पेन हो रहा है वहाँ पे सूजन आ गया है, वहाँ पे रेड कलर के रैशेज या कोई भी कलर के या रैशेज हो गए हैं, तो घबराने वाली बात है। और फिफ्थ जो लास्ट है, जैसे कि मैंने बताया कि ये जो पेन है ये इवनिंग से लेकर नाइट तक ही एडजस्ट करता है, पर अगर सुबह भी आप देखते हैं कि बच्चे पेन में हैं, लेग्स पेन का Complain कर रहे हैं, तो आप ज़रूर डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए और उनके प्रेस्क्राइब किए गए मेडिसिन से जो भी डायरेक्शन वो दे उसे ज़रूर अपनाएं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो, इससे आपको थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो। प्लीज़ शेयर कीजिए आपके आसपास के फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, न्यू मॉम्स को, ताकि उन्हें भी हेल्प हो सके। हमारे चैनल में स्टोरी टेलिंग, parenting tips और बहुत सारी रेसिपीज जो बच्चों के साथ साथ में मिलके और बच्चों को दे सकते हैं, और बहुत सारे फेस्टिवल्स जो हम बच्चों के साथ सेलिब्रेट कर सकते हैं, उनको इजी स्टेप सिखाकर एंजॉय करवा सकते हैं, ये सारे चीज वीडियोस हमारे चैनल में देखी जाती हैं। तो प्लीज़ subscribe the channel ताकि आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे भी मिलती रहे। फिर मिलते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, be happy, be safe.